प्यारे साथियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का studywithravi के इस बेहतरीन सी क्लास में, जिसमें हम लोग बात कर रहे हैं geography के vvi इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके बिहार बोर्ड एग्जाम 2025 में 100% पूछे जाएंगे। तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से इस चैनल पर। फटाफट से आज के इस लेक्चर्स को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें। और पहला नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो कि बेहतरीन सवाल है और बार बार आपके बिहार बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है, तो नज़र बनाए रखेंगे, सभी क्वेश्चन को सॉल्व करने का आप लोग प्रयास करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं पहला नंबर सवाल की ओर। तो संचित क्षेत्रों में मृदा निम्नीकरण का मुख्य कारण है। 2019 के एनुअल और 2021 के एनुअल एग्जाम में पूछा गया सवाल है। सभी प्रश्न आपके 2025 एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सभी बोर्ड एग्जाम के लिए, ज़्यादातर बिहार बोर्ड के एग्जाम के लिए। तो संचित क्षेत्र में जो मृदा निम्नीकरण का मुख्य कारण है, क्या वो वायु अपरदन है या अ, अ, क्या है अवनालिक अपवर्दन है, सिल्ट का बचाव है, सॉरी जमाव है या मृदा का लवणता है। तो संचित क्षेत्रों में जो मृदा का निम्नीकरण का मुख्य जो कारण माना जाता है वो मृदा लवण यहाँ पे लवणता माना जाता है, जो कि ऑप्शन नंबर आपके डी में दिए गए हैं। और ये जो क्वेश्चन है आपके लिए महा एम बी बी आई सवाल है और ऐसे प्रश्न जो है आपके बिहार बोर्ड एग्जाम ने बार बार पूछा है, जैसा कि आपके सामने नजर आ रहा था। चलिए इनमें से कौन जो है उत्तर भारत में रबी की फसल है बताइएगा। इनमें से कौन जो है उत्तर भारत में रबी की फसल है, कौन सी रबी की फसल? गेहूं है, कपास है या बाजरा है या मक्का है। चार ऑप्शंस आपके स्क्रीन के सामने हैं। कौन उत्तरी भारत में जो है रबी की फसल है, थोड़ा जूम करते हैं इस प्रश्न को और देखने का प्रयास करेंगे। तो उत्तरी भारत में जो रबी की फसल है प्यारे बच्चों, ये दूसरा नंबर सवाल काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, काफी बार आपकी बिहार बोर्ड एग्जाम में पूछे गए, प्रीवियस ईयर एग्जाम में भी काफी बार ये सवाल आए हुए हैं। याद रखेंगे गेहूं जो है ये क्या एक प्रकार की रबी फसल है। ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। कॉफी उत्पादन राज्य उत्पादक राज्य का नाम बताइए जो राज्य कॉफी का उत्पादन करता है। जी हाँ दोस्तों, चाय में जो आप लोग कॉफी पीते हैं वो उत्पादक कौन सा राज्य करता है? कर्नाटक, बिहार या उड़ीसा या पंजाब। चार ऑप्शन है आपके स्क्रीन के सामने। तो कॉफी उत्पादक जो राज्य है प्यारे बच्चों, तीसरा नंबर सवाल का जवाब बताने का प्रयास करेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा आज के इस लेक्चर्स को शेयर करने का भी प्रयास करें उन सभी छात्रों के पास जो कि 2025 में बिहार बोर्ड का एग्जाम देने वाले। तो कॉफी उत्पादक में जो नंबर वन राज्य है उनका नाम क्या है? वो कर्नाटक है। याद रखिए ऑप्शन नंबर ए जो होगा हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा। और ऐसे प्रश्न जो है कई बार आपके बिहार बोर्ड ने पूछा है, याद रखेंगे। पीवाईक्यू जब आप उठा के देखिएगा पीवाईक्यू तो बहुत बार ये प्रश्न आपको देखने को मिल जाएगा। कर्नाटक याद रखिएगा कॉफी उत्पादक राज्य कहलाता है। चलिए चार नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। भारत में हरित क्रांति का सूत्रपात कब हुआ था? उन्नीस सौ सैंतालीस या उन्नीस सौ पचास से इक्यावन के बीच, उन्नीस सौ सड़सठ से अड़सठ के बीच या उन्नीस सौ संतानवे से अंठानवे के बीच। तो भारत में हरित क्रांति की सूत्रपात कब हुआ था, ये सवाल आपसे पूछे जा रहे हैं, बताने का प्रयास करेंगे। जी हाँ साथियों, भारत में जो हरित क्रांति का सूत्रपात है ये उन्नीस सौ से उन्नीस सौ अड़सठ के बीच चली थी। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी जो होगा इस प्रश्न का हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा। पाँच नंबर क्वेश्चन पर जरा ध्यान देंगे, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एस एफ डी ए किस संदर्भ में वर्णित है? वन रोपण में या सीमांत किसान विकास में, लघु कृषक विकास में या नहर प्रणाली में? तो एस एफ डी ए किस संदर्भ में वर्णित है, ये क्वेश्चंस आपसे पूछे जा रहे हैं, जो कि geography से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इसी प्रकार के बनते हैं। याद रखेंगे क्या होगा, लघु कृषि विकास। ऑप्शंस नंबर क्या होगा, सी जो होगा, बिल्कुल इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शंस नंबर सी। ऐसे प्रश्न को जरूर याद करने का प्रयास करें, सभी प्रश्न आपके पी वाई क्यू से लिए गए। कौन क्षेत्र सूखा संभावित क्षेत्र है? पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, गुजरात या उत्तराखंड, बताइएगा। तो सूखा यहाँ पे कौन सा पूछा गया है, कौन सा क्षेत्र सूखा प्रभावित क्षेत्र है? क्या पश्चिम बंगाल है, उत्तर प्रदेश, गुजरात या उत्तराखंड है, बताइएगा। चार ऑप्शंस आपके स्क्रीन के सामने कुछ इसी प्रकार से आपके एग्जाम में भी देखने को मिलेगा। और आंसर जो है हम यहाँ पे पीडीएफ में आपके सामने लाए हैं, बट आंसर सिर्फ आपको यहाँ पे एग्जाम में देखने को नहीं मिलेगा। तो गुजरात याद रखिएगा, ऑप्शंस नंबर सी राइट होगा। आंसर इस पीडीएफ में इसलिए इंक्लूड किए जाते हैं, जब आपको ये पीडीएफ प्राप्त होगा कहाँ पे, पीडीएफ को लेने के लिए प्यारे बच्चों आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, studywithravi Telegram channel का नाम है, वहाँ पे इस प्रकार के पीडीएफ आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, वो भी आंसर के साथ, बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। लेकिन अभी नहीं, बिल्कुल एक दो दिन लेट लगते हैं पीडीएफ अपलोड होने में। निम्नलिखित में से कौन फसल जो है सूक्ष्म कृषि से संबंधित नहीं है? मूंगफली, गन्ना, ज्वार या रागी, बताइएगा कि कौन फसल जो है सूक्ष्म कृषि से संबंधित नहीं है। सात नंबर क्वेश्चन का जवाब बताने का प्रयास करें। सभी लोग का आंसर कमेंट बॉक्स में आना चाहिए फटाफट से कि कौन फसल सूक्ष्म कृषि से संबंधित नहीं है। तो सात नंबर क्वेश्चन का जो जवाब होगा गन्ना, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी जो होगा हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा। और प्रीवियस ईयर एग्जाम दो हज़ार उन्नीस के सवाल है ये, याद रखिएगा। अगला नंबर सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन पेय फसल है? पेय फसल कहने का मतलब है जिसको हम लोग पीते हैं। दो हज़ार सत्रह के एनुअल एग्जाम में पूछा गया सवाल है। चाय, कॉफी दोनों या इनमें से कोई नहीं। प्यारे बच्चों पेय फसल जो होते हैं वो कौन होते हैं? आठ नंबर सवाल, काफ़ी इजी क्वेश्चंस, काफ़ी बार बिहार बोर्ड के द्वारा पूछा गया सवाल, तो याद रखिएगा। पेय फसल जो है चाय और कॉफ़ी दोनों है, और कॉफ़ी का उत्पादन कहाँ होता है? तो कर्नाटका, यहाँ पे याद रखिएगा। अगला नंबर सवाल की ओर चलते हैं। हॉर्टिकल्चर संबंधित है। हॉर्टिकल्चर जो है ये किससे संबंधित है? दो हज़ार सत्रह के एनुअल और दो हज़ार इक्कीस के एनुअल एग्जाम में पूछा गया सवाल है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से बताने का प्रयास करेंगे। हॉर्टिकल्चर संबंधित है फूल से है, दाल से है या अन्न से है, फल एवं सब्जी से है। प्यारे बच्चों हॉर्टिकल्चर जो होते हैं ये किससे संबंधित होते हैं? तो ये जो होते हैं फल एवं सब्जी से होते हैं, जो कि ऑप्शंस नंबर आपके डी में नजर आ रहा है। बिल्कुल इस प्रश्न का राइट आंसर जो होगा ऑप्शंस नंबर डी होगा, फल एवं सब्जी से संबंधित है क्या? हॉर्टिकल्चर। चलिए अगला नंबर सवाल की ओर चलते हैं। दस नंबर क्वेश्चन जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड हाईलाइटेड क्वेश्चन है। याद रखिए दो हज़ार तेरह के एग्जाम में सवाल जो है ऑलरेडी पूछा जा चुका है।
सवाल क्या पूछा गया है कि खरीफ फसल की कृषि ऋतु क्या है? मतलब खरीफ फसल की जो कृषि की जाती है कौन से ऋतु में की जाती है, यानी कौन से मौसम में, कौन से महीने में किए जाते हैं? अक्टूबर से मार्च में या अप्रैल से जून में, सितंबर से जनवरी या जून से सितंबर। तो कुछ इस प्रकार के प्रश्न जो है आपके geography में पूछे जाते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है एंड सिंपल क्वेश्चंस होता है। तो खरीफ फसल की जो खेती है ये जून से, प्यारे बच्चों, जून से सितंबर के बीच किए जाते हैं, याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर डी जो होगा इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने देखिएगा, रबी की फसल पैदा होती है, बताइएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2015 का सवाल है। सभी का आंसर कमेंट बॉक्स में आना चाहिए, फटाफट से बताने का आप लोग प्रयास करेंगे कि रबी की फसल जो है ये पैदा होती है। जी हाँ दोस्तों, ग्यारह नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या आ रहा है? बिल्कुल सभी का ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, शीत ऋतु में, बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए राइट होगा इस प्रश्न का जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह नंबर सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, भारत में गेहूं उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है? 2016 के एनुअल एग्जाम में पूछा गया सवाल है कि भारत में जो है गेहूं उत्पादन में जो है अग्रणी राज्य क्या है? मध्य प्रदेश, पंजाब, हरियाणा या हरियाणा या उत्तर प्रदेश। तो भारत में प्यारे बच्चों याद रखेंगे गेहूं उत्पादन में जो अग्रणी राज्य है वो कौन सा है? ये उत्तर प्रदेश है। ऑप्शन नंबर क्या होगा? डी जो होगा बिल्कुल राइट आंसर होगा उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं तो तेरह नंबर सवाल आपकी स्क्रीन के सामने काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंट्रेंस एग्जाम 2025 के लिए देख सकते हैं कि ऑलरेडी तीन बार ये क्वेश्चन आपके बिहार बोर्ड के एग्जाम में पूछे गए, जो कि 2013 के एनुअल एग्जाम, 2015 के एनुअल एग्जाम और 2021 के एनुअल एग्जाम में पूछा गया सवाल है। क्या पूछा गया कि निम्न में से कौन सबसे महत्वपूर्ण जूट उत्पादक क्षेत्र है? जूट उत्पादक क्षेत्र कहने का मतलब है कौन सा ऐसा क्षेत्र में जो है जूट यानी गन्ने के उत्पादन सबसे ज़्यादा किए जाते हैं? कृष्णा डेल्टा या गंगा डेल्टा, नर्मदा डेल्टा या कावेरी डेल्टा। तो बताने का प्रयास करेंगे। तेरह नंबर क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो गंगा डेल्टा याद रखेंगे। इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? गंगा डेल्टा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है। ये जूट उत्पादन में क्या है सबसे महत्वपूर्ण जूट उत्पादक क्षेत्र है, याद रखेंगे क्या? गंगा डेल्टा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चौदह नंबर सवाल है कि सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर है? 2014 के एग्जाम में पूछा गया सवाल है। सरदार सरोवर परियोजना जो है ये किस नदी पर है? नर्मदा नदी पर है, गंगा नदी या कोसी नदी या दामोदर नदी। तो याद रखेंगे सरदार सरोवर परियोजना जो है ये कौन सी नदी पर बहती है प्यारे बच्चों? तो ये नर्मदा नदी, याद रखिए। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं तो देश की सकल आय में कृषि का योगदान कितना है बताइएगा। पंद्रह नंबर सवाल में देश की सकल आय में कृषि का योगदान क्या दस परसेंट है, पंद्रह परसेंट है, पच्चीस परसेंट या पचास परसेंट? क्या पूछा गया है, जरा ध्यान देने का प्रयास करिए। और सभी क्वेश्चंस आपके लिए M है। इस प्रकार के प्रश्न जो है आपके पी वाई क्यू में भी देखने को मिलेगा, यानी प्रीवियस ईयर सवाल में ऑलरेडी सवाल में पूछा जा चुका है और 2025 के लिए तो 100% ये क्या है प्यारे बच्चों, 100% इंपॉर्टेंट साबित होगा। तो देश की आ, सकल आय में कृषि का योगदान कितना होता है, याद रखेंगे कृषि का जो योगदान है 25% है, जो कि काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है 25%, यानी सौ हंड्रेड जो होते हैं उसमें से 25% जो है ये कृषि का योगदान है प्यारे बच्चों, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं तो 16 नंबर सवाल है कि भारत विभाजन से किस फसल का प्रमुख उत्पादक क्षेत्र हमारे हाथ से जाता रहा, धान, गेहूं, कपास या जूट। यानी भारत विभाजन से किस फसल का प्रमुख उत्पादन जो है क्षेत्र हमारे हाथ से जाता रहा, ये 16 नंबर सवाल का जवाब चाहिए तो कपास याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी जो होगा बिल्कुल राइट आंसर होगा। 17 नंबर सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि इनमें कपास का महत्वपूर्ण उत्पादक कौन नहीं है, महाराष्ट्र, उड़ीसा, गुजरात या पंजाब। यानी सबसे महत्वपूर्ण कौन सा इसमें नहीं है जो कपास का उत्पादक नहीं करता है। सिंपल सी बात यह है कि यानी कम करता है कपास का उत्पादक, वैसे राज्य का नाम बताइए। सवाल पूछने का तरीका कुछ अलग है, याद रखेंगे। सत्रह नंबर सवाल का जो जवाब होगा ये उड़ीसा होगा। उड़ीसा में जो होता है कपास की कम उत्पादकता पाई जाती है। अठारह नंबर क्वेश्चन से है कि निम्नलिखित राज्यों में से कौन कपास उत्पादक नहीं है। 2018 के एनुअल एग्जाम में पूछा गया सवाल है। तो आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, हरियाणा या छत्तीसगढ़, तो कौन कपास उत्पादक नहीं है यह पूछा गया है। सिंपल सी बात है, इसमें आपसे पूछा गया कि नहीं उपजाता है और उसमें पूछा गया कि कम आ, कम कपास की उत्पादकता होती है। यहाँ पे बिल्कुल नहीं होती है, ये पूछा जा रहा है अठारह नंबर सवाल में। तो हरियाणा याद रखेंगे, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। सभी लोग कमेंट बॉक्स में बने रहे, साथ ही साथ आज की इस लेक्चर्स को शेयर करने का प्रयास करें उन सभी छात्र के पास जो कि 2025 में बिहार बोर्ड का एग्जाम देने वाले हैं। तो इनमें से किस राज्य में प्रति हेक्टर चावल का उत्पादक सर्वाधिक है? एक हेक्टर बराबर कितना होता है ये भी याद रखेंगे, 2.5 एकड़ जो होते हैं इसको हम लोग बोलते हैं एक हेक्टर, याद रखेंगे। यानी एक एकड़ में कितना होता है 20 कट्ठा, ये भी आपको याद रखना है प्यारे बच्चों। तो इनमें से किस राज्य में जो है प्रति हेक्टर चावल का उत्पादन सर्वाधिक है? उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र एंड गुजरात। तो बताने का प्रयास करेंगे कि किस राज्य में प्रति हेक्टर चावल का उत्पादन सर्वाधिक है, ये 19 नंबर क्वेश्चन है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा तमिलनाडु, बिल्कुल इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अगला नंबर सवाल की ओर बढ़ते हैं। 20 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन रेशेदार फसल है? 2020 के एनुअल एग्जाम में पूछा गया सवाल है। रेशेदार फसल कहने का मतलब है जिससे हम लोग रेशा प्राप्त कर सकते हैं, कॉफी, चाय, गेहूं या कपास। सभी को पता है प्यारे बच्चों, रेशेदार जो यहाँ पे फसल है वो कौन सा है, तो वो है क्या यहाँ पे कपास। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। चलते हैं 21 नंबर सवाल की ओर जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
हरित क्रांति संबंधित है, किससे संबंधित है? 2017 के एनुअल और 2020 के एनुअल एग्जाम में ऑलरेडी सवाल पूछा गया कि हरित क्रांति संबंधित है खाद्यान्न उत्पादन से, चाय उत्पादन से, दूध उत्पादन से, इनमें से कोई नहीं। हरित क्रांति जो है प्यारे बच्चों ये किससे संबंधित है? तो याद रखिए इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा वो खाद्यान्न उत्पादन से। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का बिल्कुल हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा। अगला सवाल की ओर बढ़ते हैं, बाईस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन भारतीय कृषि की समस्या है? 2018 के एनुअल और 2020 के एनुअल एग्जाम में पूछा गया सवाल है कि कौन भारतीय कृषि की समस्या है? निम्न उत्पादकता, विखंडित योज सॉरी विखंडित जोत या अनियमित मानसून, इनमें से सभी। तो निम्नलिखित में से कौन भारतीय कृषि की समस्या है? दो बार ऑलरेडी सवाल जो है पूछे गए, याद रखिएगा इनमें से सभी ऑप्शंस नंबर डी जो होगा इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। तेईस नंबर क्वेश्चन है कि भारत में हरित क्रांति शुरू हुई थी 2021 के एनुअल एग्जाम में पूछा गया सवाल है, क्या 1950 के दशक में, 1960 के दशक में या 1970 के दशक में, 1980 के दशक में भारत में हरित क्रांति की जो शुरुआत हुई थी वो कब किया गया था, ये सवाल आपसे किया जा रहा है। तो ये जो है 1960 के दशक में जो है भारत में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का करेक्ट आंसर होगा और आपके बिहार बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हाल फिलहाल 2021 में ये सवाल पूछा गया, उम्मीद है कि रिपीटेड आपसे किया जा सकता है। चौबीस नंबर सवाल है, उत्तर भारत में सिंचाई का मुख्य स्रोत कौन सा है? याद रखिए बिहार बोर्ड के एग्जाम में सबसे ज़्यादा रिपीट होते हैं क्वेश्चन, जैसा कि इसके आ, ये भी क्वेश्चन आपको नजर आ रहा होगा 2017 के एनुअल और 2021 के एनुअल एग्जाम में पूछा गया सवाल है, जो कि बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है। नहर, नलकूप, तालाब या इनमें से कोई नहीं। पूछा क्या गया है उत्तर भारत में सिंचाई का मुख्य स्रोत बताइए। उत्तर भारत में जो हम लोग सिंचाई करते हैं वो क्या करते हैं? नहर। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए जो होगा बिल्कुल इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। किताब के अनुसार आपको आंसर बताना है। तो दक्षिण भारत में सिंचाई का मुख्य स्रोत आपको बताना है। ऑप्शंस नंबर क्या होगा पच्चीस नंबर क्वेश्चंस का, यहाँ पे दक्षिण भारत पूछा गया है, क्वेश्चंस पर फोकस करने की बात है। क्वेश्चंस पर क्या करना है आपको फोकस करना है, नहीं तो आप कंफ्यूज खाएंगे। तो उसमें नहर था लेकिन यहाँ पे क्या होगा तालाब। ऑप्शंस नंबर क्या होगा सी जो होगा इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। चलिए ऑपरेशन फ्लड संबंधित है, बताइए 2021 के बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है। ऑपरेशन फ्लड संबंधित है, गेहूं से है, नारियल से है, कपास से है या दूध से है? तो ऑपरेशन फ्लड जो है प्यारे बच्चों ये 26 नंबर क्वेश्चन जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जो है ये दूध से संबंधित है। किससे संबंधित है? दूध से, जो कि ऑप्शन नंबर आपके डी में नजर आ रहे हैं। चलिए क्वेश्चंस की ओर हम लोग चलते हैं। सत्ताईस नंबर, भारत में सिंचाई का साधन है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आज का ये सेकेंड लास्ट क्वेश्चन होगा 2021 के बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है। तो भारत में सिंचाई का साधन क्या है? तालाब, कुआं, नहर या उपयुक्त में से सभी। तो सभी के द्वारा हम लोग सिंचाई करते हैं। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। और आज का क्लास का सबसे लास्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, कौन राज्य सूर्यमुखी का अग्रणी उत्पादक है? तो याद रखिए सूर्यमुखी का जो अग्रणी उत्पादक है वो क्या है? कर्नाटका है। प्यारे बच्चों 28 क्वेश्चंस आज के इस लेक्चर्स में थे, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था और एमवीवीआई भी था, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन जो है बार बार आपके बिहार बोर्ड के एग्जाम में पूछे गए, जिसका प्रूफ आपके सामने था, प्रीवियस ईयर एग्जाम में आया हुआ प्रश्न था। उम्मीद है कि आज का ये लेक्चर्स काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो अपना अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में जरूर देंगे। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करके शेयर करने का प्रयास करेंगे। मिलते हैं फिर से अगले क्लास में, तब तक के लिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद एंड जय Bharat, bye bye, take care.